welcome to Honey Ka kitchen. तो कैसे हैं आप सब? और आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं जो सबके फेवरेट होते हैं और आप देख सकते हैं ये हैं हमारे bathwe ke paraathe, क्योंकि सर्दियों का मौसम है और bathwe ke paraathe ना खाए जाएं तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए, ये तो नाइंसाफ़ी हो जाएगी बथुओं के पराठों के साथ। तो चलिए हम देखते हैं कि bathwe ke paraathe बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने हैं तो लाइक शेयर भी ज़रूर करें, नए को भी लाइक शेयर करना है।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। तो यहाँ पर देखें आटा हमने ले लिया है। तो ये वाले लिए हैं हमने दो बॉल आटे के, ये देखिए इतने बड़े ये बॉल हैं। और इसके साथ में हमने लिया है यहाँ पर bathua. तो बथुए को देखें अच्छी तरह से हमने इसको बना लिया है, इसको धो भी लिया है। तो यहाँ पर bathua लिया है हमने 500 ग्राम। आगे मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पर Lal mirch powder और साथ में नमक और लिया है ज़ीरा। तो ज़ीरा लेना है यहाँ पर 1 tablespoon, अच्छे से भर के ज़ीरा लेना है। ज़ीरे का बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। 1 tablespoon लिया है यहाँ पर Lal mirch powder और यहाँ पर लिया है नमक। नमक लिया है यहाँ पर 1 teaspoon और आप अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं जैसे आप खाते होंगे। तो चलिए ये सारा सामान डाल देते हैं। और इसके साथ ही हमने यहाँ पर ली है कटी हुई हरी मिर्च, तो कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देते हैं। आगे लिया है यहाँ पर लहसुन, 1 tablespoon अच्छे से भरकर लहसुन का लेना है, लहसुन से भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो आगे यहाँ पे हम डालने जा रहे हैं 1 tablespoon besan. तो besan से ना बहुत ही क्रंची से हो जाएंगे, 1 नहीं 2 tablespoon डालना है, तो एक और हम इसमें डाल देते हैं। तो besan आप इसमें ज़रूर डालें, besan से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, थोड़े थोड़े से क्रंची से भी लगेंगे हमारे पराठे। तो बस इतना सामान हमें इसमें डालना है और साथ में डाल देना है bathua. तो देखिए बथुए को यहाँ पर हम रफली काट लेते हैं, कोई बहुत ही फाइनली इसको चॉप नहीं करना है, ऐसे ही इसके छोटे-छोटे से पीसेस कर लेते हैं जिससे गूंथते टाइम हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। तो bathua यहाँ पर हमारा कट चुका है और इसको डाल देते हैं हम आटे में। तो ये सारा डाल देते हैं आटे में bathua. तो अब आटा बिल्कुल हमारा हो चुका है रेडी गूंथने के लिए। इसमें हमने सारा सामान डाल दिया है। बस अब इसको पहले हल्के हाथ से हम इस तरह से आटे में मिला लेते हैं। तो इस टाइम पर अभी हमें आटे में पानी नहीं डालना है क्योंकि जो हमारी हरी सब्जियां होती हैं उसमें पहले ही काफ़ी पानी होता है, तो उसी के थ्रू ये थोड़ा-थोड़ा इसमें मिक्स होता चला जाएगा।
तो देखिए यहाँ पर ये काफ़ी मिक्स हो चुका है। अब मिक्स करने के बाद में जैसे हम नॉर्मली आटा गूंदते हैं, इसी तरह से हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको गूंदते चलना है।
तो बने रहिए पूरी वीडियो में अगर आपको चाहिए बहुत ही क्रंची से बहुत ही टेस्टी bathwe ke paraathe. तो अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर। तो यहाँ पर हमारा आटा भी गूंद चुका है। इसी तरह से आपको आटा गूंद लेना है और उसको हमें रख देना है कुछ देर के लिए रेस्ट पर।
तो देखिए आटा यहाँ पर हमारा गूंद चुका है अच्छी तरह से, हमने इसको रेस्ट पर भी रख दिया था। तो ये 15 से 20 मिनट बाद अब हम इसके बनाने जा रहे हैं पराठे। तो ये देखिए तैयारी हमारी पूरी हो चुकी है। ये हमने यहाँ पर चढ़ा दिया है तवा।
तो आगे चलते हैं यहाँ पर हम आटे के पेड़े बनाने के लिए। तो सामान यहाँ पर सारा रख दिया है हमने, सूखा आटा ले लिया है, साथ में हमने यहाँ पर ऑयल भी निकाल लिया है। तो जैसे हम पराठे बनाते हैं नॉर्मली ऐसे ही हमें छोटे-छोटे पेड़े बनाने हैं पहले। तो यहाँ पर मम्मी बना रही हैं पेड़े और मैं कर रही हूँ रिकॉर्ड।
तो पेड़ा यहाँ पर बन चुका है, इसको हमने प्रेस भी कर दिया है। बस इसको हल्के हल्के हाथ से हमें बेल लेना है। तो बेलते हुए आपको ये बात माइंड में रखनी है अपने कि जो paratha है वो बहुत ज़्यादा आपको पतला नहीं बनाना है और बहुत मोटा भी नहीं बनाना है, क्योंकि जो bathua और जो आटे का रेशो है वो इसमें हमने 50-50 रखा हुआ है। तो कहीं ऐसा ना हो आप बहुत ज़्यादा पतला बना दें और वो पराठे की जगह आपका पापड़ बन जाए। तो आपको इतना ज़्यादा पतला नहीं रखना और बहुत मोटा भी नहीं रखना है कि वो खाने में अच्छा ना लगे। तो देखिए इस तरह से आपको इतना बड़ा पराठे को बेल लेना है और बस डाल देना है आपको गरम तवे पर। एक से दो, एक से दो तो नहीं, एक मिनट के लिए आपको कम से कम पहले इसको अच्छे से सेकना है और फिर आपको क्या कर देना है, पलट देना है। तो यहाँ पर हम पराठे को पलट देते हैं। ये देखिए एक साइड से ये थोड़ा सा सिक चुका है, पूरी तरह से हमें इसको नहीं सेकना है, हल्का हल्का सा सेकना है और ऊपर से लगा देना है इस पर ऑयल। ऑयल को अच्छे से स्प्रेड कर देते हैं। जितना आप ऑयल खाते हैं, यहाँ पर हमने 1 tablespoon लिया है। अच्छे से इसको स्प्रेड करना है पहले और इधर इतने में दूसरी साइड से हमारा paratha भी सिक जाएगा। तो देखिए paratha दूसरी साइड से हो चुका है। बस अब इधर भी हम लगा देते हैं ऑयल और इसको हल्के हल्के हाथ से हम थोड़ा थोड़ा घुमाते रहेंगे। आपको घुमाते रहना है इस तरह से, आपका paratha पापड़ की शेप, पापड़ में नहीं बदलेगा, शेप तो एज it is रहेगी। तो वो बहुत ही ज़्यादा आपका सख्त paratha नहीं बनेगा, बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट सा बनेगा और थोड़ा क्रंची भी हो जाएगा क्योंकि हमने इसमें डाला हुआ है besan. तो एक तरफ से paratha बहुत अच्छे से सिक चुका है, दूसरी तरफ से भी हम इसको इसी तरह से सेक लेते हैं। तो बस यहाँ पे हमारा हो चुका है bathwe ka paratha रेडी।
तो आपको एक बार फिर से याद दिला देती हूँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके भी हमें बत-, ज़रूर बताएं कि आपको bathwe ke paraathe कैसे लगते हैं। मुझे सबसे अच्छे पराठे बस bathwe के ही लगते हैं जो सिर्फ सर्दियों में खाने को मिलते हैं। तो देखिए हो चुका है हमारा यहाँ पे एक bathwe ka paratha रेडी। और सीक्रेट बात यह है, इसको पराठे को रेडी करने से पहले हमने एक paratha और बना लिया था और उसको खा लिया था।
तो यहाँ पर बनाने जा रहे हैं हम दूसरा paratha. इसी तरह से करके सारे पराठे कर लेते हैं हम रेडी। तो देखिए हो चुके हैं यहाँ पर हमारे सारे पराठे रेडी ऑलमोस्ट और बहुत ही मज़ेदार बने हैं ये बथुए के पराठे। और इसमें जो ज़ीरा डाला है ना उसका टेस्ट ही अलग आ रहा है। ज़ीरा बहुत सारा सा डालना है, थोड़ा सा ज़ीरा नहीं डालना है इसमें। तो देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, हमने इतने सारे पराठे यहाँ पे बना लिए हैं। और अगर मैं आपको इसको तोड़कर दिखाती हूँ तो देखिए कितने ईज़िली टूट रहे हैं, सॉफ्ट भी हैं और क्रंची भी हैं। सबसे अच्छी बात यह है। इसको मैं आपको मोड़ कर दिखाती हूँ तो देखिए कितनी ईज़िली ये एकदम से मुड़ रहे हैं। पराठों में करना कुछ नहीं होता, बस बथुए के पराठे में आपको ज़ीरा बहुत सारा सा डालना है, लहसुन डाल देना है और साथ में जब आप पराठे को सेक रहे होंगे तब उसको चलाते रहना है रेगुलर, ऐसा नहीं करना है कि उसको छोड़ देना।